Hello everyone, welcome back to Technopedia. मेरा नाम है आसिफ अली। बात करने वाले एक ऐसा टॉपिक बारे में जो कि इससे पहले कभी नहीं बना है, क्योंकि मोस्टली हम लोग बात करते हैं कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए, कौन सा फ़ोन आपके लिए अच्छा है, बीस हज़ार में कौन सा फ़ोन आएगा, तीस हज़ार में कौन सा आएगा, पचास हज़ार में कौन सा आएगा, एक लाख में कौन सा आएगा, इसी के बारे में ज़्यादातर बात करते हैं। अभी बात करेंगे कौन सा फ़ोन आपको नहीं लेना चाहिए प्रेजेंट टाइम में, जो भी ब्रांड हो, जो भी प्राइस हो, कोई लेना देना नहीं है। कौन सा फ़ोन अभी 2022 और 23 के हिसाब से आपको नहीं लेना चाहिए, सब के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे दो डिस्क्लेमर आपको दे दे। सबसे पहला कि लिस्ट बहुत लंबा है, ऐसा नहीं कि एक दो ही फ़ोन है जो कि आपको परचेज नहीं करना चाहिए। हर एक ब्रांड के अंदर आपको एक दो ऐसा फ़ोन मिल जाएगा जो कि अभी के टाइम में आपको परचेज नहीं करना है। दूसरा ये कि वीडियो बहुत रॉ होने वाला है, बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो अगर वीडियो थोड़ा सा स्ट्रेच आउट हो जाए, थोड़ा बड़ा हो जाए, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, इन्फॉर्मेशन आपको फुल ऑन मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके बेसिक ब्रांड से स्टार्ट करेंगे कि उसमें से कौन सा फोन आपको नहीं लेना, उसके बाद एक एक करके प्रीमियम ब्रांड्स, फ्लैगशिप ब्रांड्स के ऊपर जाएंगे। तो यहाँ पे जो सबसे पहला फोन है जो कि आपको नहीं लेना चाहिए वो है vivo T one Pro, क्योंकि प्राइस इसका बहुत ज़्यादा है, पच्चीस हज़ार इसका प्राइस है, और पच्चीस हज़ार के अंदर specification wise, software wise, hardware wise कहीं ना कहीं जस्टिफाई नहीं कर रहा है। हाँ, अगर प्राइस इसका बीस हज़ार इक्कीस हज़ार होता तो ठीक है भाई कि ठीक है, ज़्यादा प्राइस नहीं है, बीस हज़ार के अंदर सब कुछ ठीक है, लेकिन पच्चीस हज़ार कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा है। मतलब कि ओवरऑल अगर आप इसके ऊपर कुछ भी करिएगा, गेमिंग वेमिंग कुछ भी करते हैं तो कहीं ना कहीं लैग होता है, हीटिंग होता है, और ओवरऑल कैमरा ही इसका थोड़ा मोड़ा अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं डिजाइन वाइज बहुत आउटडेटेड है। तो यहाँ पे आपको ये फोन अब स्किप कर लीजिए, vivo T one Pro आपको अब परचेज नहीं करना है। अभी आने वाला टाइम में बहुत अच्छा अच्छा फोन अच्छा अच्छा प्राइस के अंदर आपको मिल जाएगा, तो ये फोन आपको अब नहीं लेना है। और वही नेक्स्ट जो ब्रांड आता है वो ओप्पो है, लेकिन उसका एक फोन के बारे में क्या ही बात करें, कोई भी ऐसा फोन नहीं है जो कि आपको परचेज करना चाहिए। पर्सनली रिकमेंड कर रहे हैं कोई भी फोन आप परचेस ना करें, क्योंकि ओप्पो का एक हिस्ट्री है, वो आज तक एक भी परफेक्ट फोन नहीं बनाया है। सबके अंदर कहीं ना कहीं हीटिंग हो रहा है, कहीं ना कहीं कैमरा इशू हो रहा है, कहीं ना कहीं बैटरी कम है, चार्जर कम है, लैग हो रहा है, या फिर डिस्प्ले अच्छा नहीं है, डिज़ाइन अच्छा नहीं है, प्राइस ज़्यादा है, कोई ना कोई प्रॉब्लम हमेशा रहता है। और अब जो नेक्स्ट ब्रांड है वो है रेडमी। उसके अंदर फोन आने वाला है आपका Redmi Note 11 series. Simple reason है, नोट 12 आपका बहुत जल्दी आने वाला है, ओवरऑल अच्छा प्राइस के अंदर आएगा, अच्छा स्पेसिफिकेशन के साथ आएगा। और जो ये नोट 11 है वो ओवरऑल प्राइस भी इसका थोड़ा सा ज़्यादा है, और ओवरऑल हीटिंग भी इसके अंदर आपको ज़्यादा मिल रहा है, लैग भी आपको ज़्यादा मिल रहा है, बैटरी इतना कुछ खास नहीं है और इतना कोई खास पॉपुलर सीरीज रहा नहीं है इस साल वो। तो सिंपली इंतजार करिए, बहुत जल्दी आपको Redmi Note 12 series मिल जाएगा, पैसा वसूल होने वाला है, मतलब एक अच्छा अपग्रेड के साथ आपको इस बार ये फोन मिल रहा है। और वही आपको Redmi का छोटा भाई Realme का नया सीरीज भी बहुत जल्दी मिल जाएगा, साथ साथ वो भी लॉन्च होगा, उसका Note 10 सीरीज लॉन्च होने वाला है, जिसमें Note 10 है, Note 10 Pro, Note 10 Pro Plus है, और Note 10 Pro Plus के लिए इंतजार करिए, कर्व डिस्प्ले के साथ आने वाला है अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। तो Realme में जो फोन आपको नहीं लेना है वो है Realme 9, Realme 9 Pro, Realme 9 Pro Plus। तीनों ही फोन आप मत लीजिए क्योंकि एक साल पुराना हो गया, अब नया फोन जब आ रहा है एक डेढ़ महीना बाद तो पुराना क्यों ले।
ओवरऑल एक अच्छा स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है, ऑलराउंडर फोन है, डिस्प्ले अच्छा है, कैमरा अच्छा है, प्रोसेसर अच्छा है और एक अच्छा प्राइसिंग के साथ आ रहा है, तो ओवरऑल रुक जाइए, प्रीमियम डिस्प्ले के साथ आ रहा है तो परचेस कर सकते हैं आप उसका Realme 10 Pro Plus। अब बात करते हैं उस ब्रांड के बारे में जो कि शुरुआत के टाइम में आपको फ्लैगशिप किलर फोन्स देता था, फिर बीच में धीरे धीरे करके आपको फ्लैगशिप फोन देने लगा और अब धीरे धीरे करके आपको एवरेज फोन ही दे रहा है, फ्लैगशिप के नाम पे अब कुछ भी नहीं बचा है। वैसे जिस फोन के बारे में हम बात करें वो है OnePlus Nord C E two Lite, जो कि आपको अठारह उन्नीस हज़ार के अंदर मिल जाएगा। ओवरऑल oneplus का फोन तो आपको मिल जाएगा, लेकिन इसके अंदर आपको एक्सपीरियंस oneplus का कुछ भी नहीं मिलने वाला, मतलब एक नॉर्मल डिस्प्ले मिलेगा, एक बेसिक कैमरा मिल जाएगा और ओवरऑल एक्सपीरियंस जो आपको इसके अंदर का यूआई का मिलता है ऑक्सीजन ओएस का, वो तो है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी आपको इतना स्मूथ नहीं मिलेगा जो कि एक फ्लैगशिप फोन के अंदर मिलता है। और यहाँ पे एक रूमर चल रहा है मार्केट में कि oneplus का जो ऑक्सीजन ओएस और ओप्पो का जो कलर ओएस है वो सेम टू सेम लग रहा है, उन्नीस बीस का फर्क है, तो ये oneplus के लिए एक बैड न्यूज है। और यहाँ पे oneplus का एक और फोन है जो कि प्राइस के हिसाब से हम रिकमेंड नहीं कर रहे कि आप ले, वो है oneplus ten are, क्योंकि इसका प्राइस पैंतीस हजार रुपया। ओवरऑल स्पेसिफिकेशन बहुत अच्छा है, display quality, camera, processor, premium look, quality wise OnePlus का one of the best phone आप इसको बोल सकते हैं, लेकिन प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, पैंतीस हज़ार इसका प्राइस है। अगर तीस हज़ार के अंदर मिले तो ठीक है, लेकिन उससे ज़्यादा अगर हो तो नहीं लेना चाहिए। उसके पीछे भी एक सिंपल सा रीजन है, oneplus ten are के अंदर जो प्रोसेसर मिलता है आपको डायमेंसिटी 8100, वो सेम प्रोसेसर आपको रेडमी का के फिफ्टी आई में भी मिल जाता है, जहां उसका प्राइस आपको मिलता है सिर्फ छब्बीस हज़ार रुपये। और अब लास्ट बात करते हैं उस ब्रांड के बारे में जिसके अंदर का फ्लैगशिप फोन तो आप इजीली ले सकते हैं, प्रीमियम क्वालिटी के साथ आता है, क्योंकि प्राइस ज़्यादा है तो आप उसको आराम से ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन जहां आप उसका मिड रेंज फोन के अंदर जाते हैं तो लॉन्ग टर्म के अंदर कहीं ना कहीं हीटिंग इशू आपको मिलेगा, लैग इशू मिलेगा, डिस्प्ले में आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा और कैमरा कहीं ना कहीं फ्लिकर करेगा। ब्रांड का नाम है सैमसंग। और मोस्टली अभी वो दो फोन के बारे में बात करें जिसके अंदर आपको ये दोनों प्रॉब्लम देखने मिल जाएगा अगर आप लॉन्ग टर्म तक यूज करते हैं तो। सबसे पहला है Samsung M thirty three five G, दूसरा है Samsung A fifty three five G. वैसे इन दोनों ही फोन में आपको स्पेसिफिकेशन ऑलराउंडर मिल जाता है, मतलब एक अच्छा डिस्प्ले भी मिल रहा है, कैमरा भी मिल रहा है, प्रोसेसर भी मिल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म यूज करिएगा और ज़्यादा यूज़ करिएगा तो आपको कहीं ना कहीं वो फ्लिकर कैमरा में दिख जाएगा, डिस्प्ले में कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम, वो कहीं ना कहीं टच प्रॉब्लम आपको दिख जाएगा। लैग और हीटिंग इशू तो इस प्राइस के अंदर कंफर्म है, कोई भी गेमिंग वेमिंग करिएगा तो आपको वो लैग और हीटिंग इशू मिल जाएगा। और इसी के लिए दोनों फोन लॉन्ग टर्म में एक्सपीरियंस वाइज वर्थ it नहीं होने वाला, तो आप इसको परचेस नहीं करें। और आप क्या बहुत लोग परचेस नहीं किए इसी के लिए वो पॉपुलर नहीं है और इसी के लिए ज़्यादातर सोल्ड आउट नहीं हुआ है। लेकिन एक अच्छा न्यूज़ है, बहुत जल्दी ये दोनों फोन का एक अपग्रेड मॉडल आने वाला है जनवरी मंथ के अंदर। सैमसंग का एम थर्टी फोर और सैमसंग का ए फिफ्टी फोर फाइव जी दोनों ही फोन बहुत जल्दी आ जाएगा। ए फिफ्टी फोर के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसके बारे में जानना है कब आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्या प्राइस के अंदर आ रहा है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इंतजार करना है कि नहीं, तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगा, जाके वहां आप देख सकते हैं। सो गाइस यही था वो कुछ नया फोन्स, नया ब्रांड्स का फोन जो कि आपको परचेज नहीं करना। अब क्यों नहीं करना, उसके पीछे दो रीजन है। सबसे पहला सिंपल रीजन कि जब कोई नया फोन आ रहा है एक डेढ़ महीना के अंदर, तो क्यों एक से दो साल पुराना फोन ले, एक महीना रुकिए और नया फोन ले लीजिए। दूसरा रीजन ये है कि बहुत सारा फोन ऐसा है जो कि प्राइस के हिसाब से ओवर प्राइस्ड है, अगर वो सही प्राइस के अंदर आपको सेल के टाइम में मिला तो आप वो सब फोन ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो सब खराब है, बस यही है कि प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है तो वहाँ पे ये जस्टिफाई नहीं कर रहा है कि आप उसको परचेस करें।
जब वो प्राइस के अंदर आएगा तो हिसाब से आप आराम से उसको परचेज कर सकते हैं, अपना सेल जब आए उस हिसाब से जब वो प्राइस के अंदर आ जाएगा आप उसको परचेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो यहीं पे एंड करता है। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा या नया टॉपिक अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, कोई क्वेरीज हो, कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो, किसी फोन के बारे में जानना हो, कोई और ऐसा फोन हो जो कि लिस्ट के अंदर हम नहीं डाले तो उसके बारे में हम नीचे बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, stay safe.